नमस्कार, मैं हूं सौरभ शर्मा और आप देख रहे हैं IndiaTV का brand new show poll science. Poll science मतलब इस चुनाव को वैज्ञानिक दृष्टि से आपके सामने हम रखेंगे और चुनाव में विज्ञान एक ही जगह काम करता है और वो है डेटा के साथ। तो इस चुनाव का पूरा डेटा आपको बताएंगे, ऐतिहासिक डेटा आपको बताएंगे और बताएंगे भविष्य में ये चुनाव आपके लिए क्या खबर लेकर के आ सकता है। इस प्रोग्राम के अंदर मेरे साथ एक तो एक स्क्रीन आपको दिखाई दे रही है, ये हमारी मैजिक स्क्रीन है। जी हाँ, यही है जिसके इसके अंदर सारा डेटा फीड है, वो एक एक करके डेटा इसमें से निकलता रहेगा और हम बात करते रहेंगे। मेरे साथ हमारे पॉलिटिकल एडिटर देवेंद्र पराशर भी हैं और देवेंद्र पराशर हमारी बिग स्क्रीन के सामने खड़े हैं। वैसे तो देवेंद्र को सारे आंकड़े जबानी याद रहते हैं, लेकिन आप सबके लिए और मेरे लिए स्क्रीन पर वो बड़ी स्क्रीन पर वो आंकड़े आते रहेंगे, हम इनकी लगातार बात करते रहेंगे। तो आज की सबसे बड़ी पॉलिटिकल खबर व्यूअर्स क्या है कि rahul gandhi ने अमेठी को छोड़ दिया और रायबरेली से अपनी माताजी की सीट से उन्होंने नॉमिनेशन फाइल कर दिया। बहुत बात हुई कि राहुल ने अमेठी क्यों छोड़ी, स्मृति ईरानी से हार का डर था क्या, रायबरेली कांग्रेस सेफ सीट समझती है क्या अभी भी, बीजेपी के लिए रायबरेली कैसी सीट है। अच्छा, अब अगर हैवीवेट जब rahul gandhi नहीं लड़ रहे हैं अमेठी तो क्या स्मृति ईरानी की जीत इतनी आसान हो जाएगी? डेटा क्या कहता है, पिछले तीन चार पांच चुनाव का डेटा क्या बता रहा है, कौन सी पार्टी कितनी बार कितने मार्जिन से जीती, आ, कित, आ, कित अपसेट हुआ तो कितने मार्जिन से हुआ, इससे आपको आगे की कहानी समझने में मदद मिलती है। तो मैं और देवेंद्र आपके लिए इस चुनाव को थोड़ा सा सरल बनाने की कोशिश करेंगे, फिर एक बार डेटा के साथ। तो मैं अपनी मैजिक वॉल पर जा रहा हूं, अब इस पर सामने लिखा हुआ है अब की बार किसकी सरकार, और अब हम बात करेंगे कि आखिर सबसे बड़ा जो राज्य है उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश क्या बता रहा है इस चुनाव के लिहाज से। मोदी जी ने अपने लिए अस्सी में अस्सी का टारगेट दिया हुआ है। अब इस आ, उत्तर प्रदेश के इस मैप पर आप देख रहे होंगे अलग अलग नंबर लिखे हुए हैं, एक से लेकर अस्सी तक। ये सारी लोकसभा कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं। अब फर्ज कीजिए अभी हमको बात करनी है आज रायबरेली की, तो मैं रायबरेली की सीट पर क्लिक कर रहा हूं। छब्बीस नंबर जो छत्तीस नंबर जो सीट है ये रायबरेली है। तो आपके सामने रायबरेली का एक इतिहास खुला आपने देखा, दो हज़ार नौ, दो हज़ार चौदह, दो हज़ार उन्नीस तीनों बार रायबरेली में सोनिया गांधी जीती। लेकिन अब कहानी शुरू होती है जब हम वोट शेयर में जाएंगे। दो हज़ार चौबीस का चुनाव सोनिया गांधी नहीं rahul gandhi लड़ रहे हैं, और वोट परसेंटेज कैसे बदलता रहा है दो हज़ार नौ, चौदह और उन्नीस में, ये असल कहानी आपके सामने अब देवेंद्र के हवाले में कर रहा हूं। उनके पास ये बिग स्क्रीन है। वोट परसेंटेज क्या बता रहा है, सोनिया गांधी का वोट ड्रॉप होता हुआ दिखाई दिया क्या इन चुनावों में?
बिल्कुल सर, इसमें कोई दो राय नहीं कि आप 2009 के डाटा को देखें तो बहत्तर दशमलव दो और 2019 सीधे देखें तो पचपन दशमलव आठ, बीच में 2014 में बावन दशमलव नौ, बावन दशमलव नौ दो हज़ार चौदह और दो हज़ार नौ बहत्तर दशमलव दो, इसमें लगभग बीस फीसदी का जो बड़ा मार्जिन है, उस मार्जिन को आप सीधे समझ सकते हैं कि कितना बड़ा नुकसान है। और
अरे ये जो आपने बताया, ये मैं अगर केवल नौ और चौदह की मैं बात करूं सीधे सीधे ये बीस परसेंट का ड्रॉप है, और चौदह में मोदी सीन में आ चुके थे।
जी सीधे बिल्कुल, और ये सीधे मोदी लहर का ड्रॉप है।
बिल्कुल।
वहां पर मोदी की स्कीम सभी सीन में नहीं आए थे, सिर्फ मोदी नाम सामने आया था, वो आया। अब देखिए कि बावन दशमलव नौ और पचपन दशमलव आठ इसमें जो दिख रहा है, इसमें इजाफा एक्चुअल में नहीं है। ये एक अंडरस्टैंडिंग जो थी ना दलों की, वहां पे गठबंधन के तहत, उस अंडरस्टैंडिंग का वो फायदा हुआ है। अगर वहां पर बसपा अलग होती तो वो डाटा आप और कम देखते कि
वो आपको यहां नजर आएगा व्यूअर्स, जो बात देवेंद्र कह रहे हैं, यहां से गौर कीजिएगा। 2009 में सपा कभी कभी कैंडिडेट नहीं देती थी रायबरेली अमेठी में, समाजवादी पार्टी ने कभी नहीं दिया, लेकिन बीएसपी देती थी। 2009 में 16.4 वोट लिया था, 2014 में आकर 7.4 वोट लिया था, लेकिन 2019 में समाजवादी पार्टी और बसपा के बीच करार था, इसलिए डायरेक्ट फाइट थी बीजेपी और कांग्रेस के बीच में, इसलिए आपको कांग्रेस का वोट शेयर, बीजेपी का वोट शेयर दोनों बढ़ा हुआ दिख रहा है।
बिल्कुल। और लेकिन ये जो इजाफा है वो एक्चुअल इजाफा कांग्रेस पार्टी के लिहाज से देखें तो नहीं है, क्योंकि इस बार के चुनाव के लिहाज से अगर आप देखें तो बसपा अलग है। दूसरी बड़ी चीज़ समस्या 2019 में कांग्रेस पार्टी के लिए ये आ गई कि क्यों उसमें कमी आ रही है, क्योंकि 2014 से 2019 के बीच सौरभ एक लाभार्थी वर्ग तैयार हो गया है। योगी आदित्यनाथ और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के इफेक्ट को छोड़ दें तो उसके अलावा जो एक लाभार्थी वर्ग तैयार हुआ है वो ग्राउंड पे लगातार चाहे कितना भी मजबूत किला हो विपक्ष का, उसमें धीरे धीरे सेंधमारी नजर आ रही है और उसका नुकसान उसमें होता हुआ नजर आ रहा है।
मैं आपको केवल इन चार नंबर्स पर अभी ध्यान रखने के लिए कहता हूं। ये चार नंबर जो आपको दिखाई दे रहे हैं, इस पर आप देखिए, ये ऊपर वाले दो नंबर बीजेपी के हैं, ये वाले नंबर कांग्रेस पार्टी के हैं। क्लियर? अब बात क्या है, बीजेपी का ट्रेंड जो है वो वोट बढ़ने का ट्रेंड है, 21% से साढ़े अड़तीस परसेंट पर। कांग्रेस पार्टी में जैसे अभी हमने आपको बताया, यहां आपको तीन परसेंट का इजाफा दिखाई दे रहा होगा, लेकिन ये इस बसपा के साढ़े सात परसेंट के चुनाव ना लड़ने की वजह से है। अब बसपा चुनाव लड़ेगी, मतलब आपको इसमें ड्रॉप ऑटोमेटिकली दिखाई देगा। इसमें से कांग्रेस पार्टी का जो वोट शेयर है, इसमें से बीएसपी का वोट शेयर गिरेगा।
बिल्कुल सर, बिल्कुल।
पहली चीज तो वो
और इसके पूरे पीछे जो पीछे जो इसकी व्याख्या अगर करें कि समझे कि आखिर क्यों ऐसा हो रहा है, कि क्या सिर्फ वही एक वजह है। दूसरी बड़ी वजह यह रही थी कि 2014 से 2019 के बीच बीजेपी ने रणनीतिक तौर पर कांग्रेस पार्टी के जो स्थानीय नेता हैं उनको अपने पाले में खींचना शुरू किया। जैसे 2019 के जो कैंडिडेट थे, जो 2024 में भी कैंडिडेट हैं, वो 2018 में ही बीजेपी आए कांग्रेस पार्टी छोड़ के। तो इस काम को बीजेपी ने ग्राउंड पे बखूबी किया कि जो स्थानीय पॉकेट के नेता थे उनको बीजेपी ज्वाइन कराना शुरू किया। और अमेठी रायबरेली के इतिहास को अगर सर आप देखें, अभी तो हम लोग रायबरेली पे बात कर रहे हैं, कि आमतौर पे वो अंडरस्टैंडिंग का एक चुनाव रहा है। अंडरस्टैंडिंग का चुनाव इस लिहाज से कि कांग्रेस पार्टी का सबसे बड़ा परिवार फर्स्ट फैमिली है कांग्रेस पार्टी की, तो कोई भी जो क्षेत्रीय दल वहाँ पे हैं वो भी बहुत शिद्दत के साथ ये रास्ता रोकने की कोशिश नहीं करते थे, वो एक अंडरस्टैंडिंग रहती थी।
जी।
बीजेपी ने उसमें दरार डालना शुरू किया। बीजेपी वो हर कदम उठाना चाहती है जिससे कांग्रेस की फर्स्ट फैमिली का रास्ता पार्लियामेंट तक रुके और वहां पर फिर वो समस्या नजर आई है। दूसरा, इस पॉकेट को अगर आप देखें तो सामंती इलाका रहा है। आज भी आपको बड़े गर्व से वहां पर लोग बताएंगे ये राजा साहब, वो राजा साहब, वो राजा साहब, एकदम बाकायदा नाम लेके, और वो सामान्य बातचीत में भी दिखता है। उन राजाओं का धरातल पर इम्पैक्ट भी रहा है।
जैसे बहुत गरीब लोग भी शान से ये कहेंगे, जैसे बिहार में ये संभव नहीं है, लेकिन उत्तर प्रदेश के रायबरेली अमेठी पॉकेट में शान से कहेंगे कि राजा साहब जो कहेंगे हम लोग वही करेंगे।
अच्छा,
वो माइंडसेट अभी उस पॉकेट में चेंज नहीं हुआ। उसका फायदा राजनीति में मिलता था, कांग्रेस पार्टी बखूबी उठाती थी, उसमें भी अब सेंधमारी शुरू हो गई।
मुझे लगता है हम जरा एक बार अमेठी को देख लें। अमेठी को जब हम लोग नजर नजर डालेंगे तो आपको रायबरेली समझने में भी आसानी होगी। मैं अभी आपको बताता हूं मैं ये बात क्यों कह रहा हूं। ये आपके सामने अमेठी आ गई। अमेठी की अगर आप सीट देखेंगे 2009 में कांग्रेस पार्टी जीती, rahul gandhi जीते, 2014 में rahul gandhi जीते, स्मृति ईरानी हारी थी ये चुनाव rahul gandhi से ही। अगले पांच साल मेहनत की उन्होंने, rahul gandhi को हराया, स्मृति ईरानी ये चुनाव जीत गई थी। मैं वोट परसेंटेज पर जा रहा हूं जिससे आपको पता चलेगा कि आखिर जब rahul gandhi हारे तब क्या हुआ था एक्चुअली। तो ये आपके सामने जो स्क्रीन है इसमें आपको 2009, 14, 19 दिखाई दे रहा होगा। बीजेपी 5.8 परसेंट, 34.4 परसेंट से बढ़कर 49.7 परसेंट पर आ गई। कांग्रेस पार्टी 71.8 परसेंट से पहले घटी, 2014 में 46.7 परसेंटेज पर आई और उसके बाद वो 43.8 परसेंट पर आई। अब इसमें की फैक्टर देखिए, बसपा नहीं लड़ी चुनाव 2019 का। हमने रा, रा, रायबरेली में जब रा, जब सोनिया गांधी का चुनाव डिस्कस किया था, वो वोट जो था बसपा का वोट आपको ऐड ऐड होता हुआ दिखा था कांग्रेस पार्टी के वोट में। यह चुनाव ऐसा था कि वो बसपा का वोट भी जुड़ नहीं पाया कांग्रेस पार्टी के पास। मतलब स्मृति ईरानी और कांग्रेस की लड़ाई में सारा वोट जो था, एक्सेस वोट, वो बीजेपी के पास चला गया था। और आप देख सकते हैं 6 परसेंट का मार्जिन था वोट शेयर का, जिससे स्मृति ईरानी ने rahul gandhi को हराया था।
ऑलमोस्ट और अब देखें तो पचास फीसदी का वोट शेयर स्मृति ईरानी का रहा, उनचास दशमलव सात, मतलब पचास फीसदी के आसपास वो वोट लेके आई है।
बिल्कुल।
अब सवाल यह है कि ये वोट हुआ कैसे? आज जो तैंतालीस दशमलव आठ दिख रहा है, एक्चुअल में कांग्रेस पार्टी के हिसाब से देखें तो और काफ़ी कम है। जैसा कि बार बार हम लोग बात कर रहे हैं इस बात पे, कांग्रेस पार्टी के बहुत सारे रणनीतिकार इस बात को कहते हैं कि हमारी आंतरिक कुछ राजनीति थी जिस वजह से ये सीट हम लोग हार गए, अन्यथा ऐसा होता नहीं। लेकिन ये सच नहीं है, ये हकीकत से कोसों दूर है। और वो जो दावा करते हैं सिर्फ इस डाटा के आधार पर कि छियालीस और तैंतालीस में तो बमुश्किल तीन परसेंट का फर्क था और वो हमारी इनफाइटिंग थी, किसी एक व्यक्ति को मैनेजमेंट का जिम्मा दिया गया था अमेठी को, दूसरे को दिया गया था रायबरेली को, दोनों में आपस में बनती नहीं थी तो इसलिए नुकसान हो गया। ये बहुत सरलीकरण है, ये सही चीज़ नहीं है। सही चीज़ ये था कि बीजेपी ने वहाँ पर ज़बरदस्त उछाल लिया है। स्मृति ईरानी 2014 में भी सौरभ rahul gandhi को हरा सकती थी, बनिस्बत अगर बजा, अगर ये नौबत रही होती कि उनको छः महीने का टाइम या तीन महीने का टाइम वहाँ पे दिया गया होता या वो वहाँ पे कैंपेन कर रही होती। अंतिम तकरीबन 25 दिन पहले उनका, उनकी उम्मीदवारी का ऐलान किया गया, उसके बाद वहाँ गई। अधिकांश बूथ ऐसे थे, लगभग 60% बूथ ऐसे थे जिसमें बीजेपी का तो अपना कोई बूथ इंचार्ज नहीं था। अब राजाओं के इलाके में अगर कार्यकर्ता बूथ पे ना हो तो आप समझ सकते हैं कि वहाँ पे क्या हो रहा होगा। उस चीज़ ने 2014 में बचाया, 2019 आते आते वो पूरी तरह से दरक गया, क्योंकि वहाँ पर अब बीजेपी का संगठन खड़ा है हर एक बूथ पर, और कई सारे नेता तो ऐसे हैं जो कि उधर के खेमे हुआ करते थे, अब इधर हैं।
हम्म
और अमेठी में सौरभ ऐसी स्थिति है कि वहाँ पर अगर आप बात कीजिए तो सिर्फ दो नेताओं का, कांग्रेस पार्टी में स्थानीय नेताओं का नाम आएगा कि यही एक बचे हुए हैं जो इधर हैं, बाकी तो सब उधर चले गए।
जी ठीक है, तो अब इस बार अमेठी का जो मुकाबला होने जा रहा है स्मृति ईरानी बनाम केएल शर्मा, तो अब जब rahul gandhi के केस में आप देख रहे हैं कि बसपा का वोट जुड़ने के बाद भी ओवरऑल वोट शेयर नीचे आ गया था, तो केएल शर्मा क्या कर पाएंगे?
निश्चित तौर पर सौरभ, एक तरह से आप कहें कि उनको पहली बार वो उनको चुनाव लड़ाया जा रहा है। सतीश शर्मा के पीए हुआ करते थे और सतीश शर्मा के मार्फत वो गांधी परिवार के नज़दीक आए। और ये बात सही है कि वो गांधी परिवार का मैनेजमेंट वहाँ पे देखते थे, लेकिन जब आप मैनेजमेंट देखते हैं तो आप कार्यकर्ताओं से रूबरू होते हैं, वोटर से नहीं। और ख़ासतौर पर वैसे वोटर जो कि आपका ट्रेडिशनल वोटर नहीं रहा है। किसी भी चुनाव को आप तब जीतते हैं जब जो फ्लोटिंग वोटर्स है उसका एक बड़ा चंक आपके पास आए। लगभग किसी भी पार्टी पे लागू होता है कि आपका अपना जो कैडर है वो है, सामने वाले का अपना जो कैडर और वोट है वो उसके पास है। जो फ्लोटिंग वोटर्स होते हैं वो सबसे बड़ा हिस्सा होता है, उसमें कितनी आप सेंधमारी कर पाते हैं उसके आधार पर जीत होती है। अब के एल शर्मा जिनको अमेठी में लोग जानते नहीं, rahul gandhi के बारे में बार बार इस बात को वहाँ पे कहा जाता रहा है कि वही नहीं आते थे, वो हमसे मिले नहीं, हमारे सुख दुख में कभी नहीं आए, तो के एल शर्मा को वहाँ पे कौन जाता है और समय अब इतना कम दिन रह गया।
हम्म।
तो वो मुझे लगता है कि कांग्रेस पार्टी बहुत कोशिश की, कांग्रेस पार्टी ने rahul gandhi को शायद समझाने की, rahul gandhi वो हिम्मत नहीं दिखा पाए कि स्मृति ईरानी के पास जाएं।
अब वो लाख कोई उसमें वजह ढूंढ कर बता दें कि वो सोनिया गांधी की सीट को खाली नहीं छोड़ना चाहते थे और दोनों भाई बहन में से एक ही को चुनाव लड़ना था rahul gandhi को, इसीलिए उन्होंने रायबरेली चुन लिया, अमेठी नहीं। लेकिन कहा तो यही जाएगा ना कि वो जहां टफ फाइट दिख रही थी स्मृति ईरानी के सामने वहां से भाग गए। वोटर यही मानेगा।
बिल्कुल सर, बिल्कुल सर। और इस इस बात को ना मानने की कोई राजनीतिक वजह तो आपको नहीं समझ में आएगी कि ऐसा क्या है, ये कौन सा तर्क है कि सोनिया गांधी की जो सीट है वैसे कंडीशन में आप प्रियंका गांधी को दे सकते थे वहाँ पे। और ये बात कहना कि प्रियंका को कैंपेन करना है तो क्या आगे के कभी किसी चुनाव में वो कैंपेन नहीं करेंगे? हर चुनाव में उनको कैंपेन करना है, जब भी चुनाव कांग्रेस पार्टी लड़ेगी करे, या राहुल नहीं लड़ रहे हैं तब वो नहीं करेंगे।
या राहुल लड़ रहे हैं तो वो कैंपेन नहीं करेंगे क्या?
तो ये तर्क कोई वाजिब चीज़ नहीं था। बस ये था कि स्मृति ईरानी के उस ताकत के सामने वो नहीं गए जो कि ग्राउंड पे लगातार मेहनत करके उन्होंने अर्जित की है।
अब जरा बात कर लेते हैं, ये तो हमने रायबरेली अमेठी की बात की कि इसके आसपास की सीटों पर देखिए कोई बड़ा नेता जिस भी सीट से लड़ता है, rahul gandhi अमेठी, चलिए अच्छे दिनों की बात कर लेते हैं, मैं तो 2009 की बात कर लेता हूं, दोनों की बड़ी कंफर्टेबल विक्ट्री थी। आसपास क्या होता रहा, जो आजू बाजू की सीटें थी जैसे बाराबंकी, सुल्तानपुर, फतेहपुर, प्रतापगढ़, उन्नाव, अयोध्या, टेस्ट केस के तौर पर हम इसको देखते हैं। तो अब मैं आपको जैसे बाराबंकी का हाल बताता हूं। बाराबंकी की कॉन्स्टिट्यूएंसी नंबर है 53, तो मेरी स्क्रीन पर मुझे 53 पर जाना पड़ेगा। तो ये आगे, आपकी स्क्रीन पर आ गई बाराबंकी। जी सीट देख लें पहले आप, ये सीट किसके पास थी, कब कब बदली। 2009 में ये कांग्रेस पार्टी के साथ पास हुआ करती थी बाराबंकी की सीट, और अगले दोनों इलेक्शन में बीजेपी ने कांग्रेस से ये सीट छीन ली थी। अब मैं वोट परसेंटेज पर आ रहा हूं, बाराबंकी में वोट में कितना प्रभाव पड़ा है इन तीन इलेक्शन के अंदर। पहले बीजेपी की रो पर गौर कीजिएगा, साढ़े छह परसेंट की पार्टी 2009 में, पहले बयालीस दशमलव पांच चौदह में और छियालीस दशमलव चार पर आ गई 2019 में। और कांग्रेस पार्टी चवालीस दशमलव दो दो हजार नौ में थी, घटते हुए ये बाईस दशमलव सात और अब तेरह दशमलव आठ पर आ गई। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल क्लियर ट्रेंड है। और जो जो वोट बढ़ रहा है वो कितना स्टीप ग्रो कर रहा है बीजेपी का, और कांग्रेस का वोट जो गिर रहा है तो ढलान कितनी सख्त है उसका अंदाजा भी आपको इससे मिलेगा। बाराबंकी, देवेंद्र।
अब बिल्कुल सर, अब इसमें अगर आप देखें तो 2019 के डाटा को जो आप देख रहे हैं उसमें तीसरा दल देखें, यहाँ पर सिर्फ ये बाइपोलर Politics नहीं है। बाराबंकी हालांकि पहले पीएल पुनिया कांग्रेस पार्टी के बहुत कद्दावर नेता रहे हैं, दूसरे नेता बेनी प्रसाद वर्मा जो पहले समाजवादी पार्टी में थे फिर इधर आए, तो इन दो नेताओं के तौर पे वो जाना जाता था। लेकिन 2014 से उस इक्वेशन में बदलाव आना शुरू हुआ। ये एक रिजर्व सीट है और प्रियंका रावत को तब बीजेपी ने 2014 में पहली बार वहाँ पर उम्मीदवार बनाया था। और क्योंकि इधर अमेठी या रायबरेली से सटी हुई सीट, दूसरी तरफ लखनऊ से सटी हुई सीट, तो मोदी लहर का बड़ा फायदा हुआ उसमें।
मैं वो आपसे वही पूछने जा रहा था क्योंकि कोई भी आदमी ये सोच, सोचेगा कि ये 6.4 की पार्टी आपकी स्क्रीन पर ये 10 साल के अंदर 46.4 की पार्टी कैसे बन सकती है। 40% वोट जुड़ जाना 10 साल के अंदर किसी कोई स्थानीय मुद्दा तो हो नहीं सकता ये।
बिल्कुल नहीं सर, अब ना इसमें कोई स्थानीय मुद्दा था, ना ही कोई स्थानीय उम्मीदवार ऐसे थे। जैसे प्रियंका रावत 2014 में दिया गया, 2019 में उनका टिकट काटा गया, उपेंद्र रावत को दिया गया, उनको जीत हासिल हुई। तो ये सिर्फ और सिर्फ मोदी लहर की वजह है और वैसी वाली सीट है जहां पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के इम्पैक्ट ने वहां पर बीजेपी के वोट शेयर में ऐसा इजाफा किया।
जी आइए अब चलते हैं हम लोग सुल्तानपुर। सुल्तानपुर कॉन्स्टिट्यूएंसी है अड़तीस नंबर, अड़तीस नंबर कॉन्स्टिट्यूएंसी सुल्तानपुर आपके सामने खुल गई कि देखिए सीट वही कांग्रेस के पास थी 2009 में, 2014, 2019 में भारतीय जनता पार्टी के पास आई। वोट शेयर में अगर आप देखेंगे कहानी, बीजेपी की कहानी गौर कीजिए पहले आप, 2009 से 6.4 से बढ़कर 6.43 परसेंटेज, 2014 में सीधे 42.5 पर यह पहुंच गई और 2019 आते आते 45.9, लगभग 46 परसेंट, 6.3 से 46 परसेंट का जंप जो है ये बीजेपी लगा रही है। और बिल्कुल उल्टा कांग्रेस पार्टी 42.4 से 4.2 पर आ गई है। जब हम बात कर रहे हैं कि बीजेपी में आ, ये जो कमाल है, करिश्मा है, केवल एक नेता की वजह से है, तो यह आपको कांग्रेस के लिए भी सोचना पड़ेगा। यहां ये आजू बाजू में सोनिया गांधी राय और rahul gandhi लड़ रहे थे ना चुनाव।
बिल्कुल सर, अब और सुल्तानपुर की सीट तो सीधे सीधे रायबरेली और अमेठी से जुड़ी हुई सीट है, उसको तो आप सुल्तानपुर को कभी अलग नज़रिए से देख ही नहीं सकते। जो भी नरेशन चलता है सेम नरेशन चलता है इस सीट पर। और वहाँ पर उन नेताओं के ग्राफ में जो कमी आ रही थी उसका बड़ा असर इधर दिखा। और दूसरी तरफ पीएम और योगी के साथ साथ यहाँ पर बीजेपी के जो गांधी हैं उनका भी इम्पैक्ट है, चाहे मेनका गांधी की बात कर लें या वरुण गांधी की बात कर लें, उन लोगों का वहाँ पर इम्पैक्ट है और इस इम्पैक्ट का फ़ायदा मिला है कि इतना बड़ा वोट शेयर आपका बढ़ा है।
अब सर जरा इसको इससे भी कंपेयर करना चाहिए। मैं फिर जरा अपनी मैजिक बॉल पर जाता हूं, इसको कंपेयर कर लीजिए ना। जब 2019 में सपा बसपा का गठबंधन हुआ, बीजेपी 45.9 है और ये 44.4 है।
बिल्कुल एकदम क्लोज फाइट वाली सीटें थी और बीजेपी जिन सीटों को लेकर सौरभ बहुत ज़्यादा उस समय चिंतित थी, जो कि अभी नहीं है, अभी 2024 में सुल्तानपुर को लेकर चिंतित नहीं है, लेकिन 2019 में बहुत ज़्यादा चिंतित थी, उसमें ये सुल्तानपुर वाली सीट थी क्योंकि बहुत नज़दीकी मुकाबला था ये।
जरा अगली सीट पर बढ़ूंगा, उस, उससे हमको और आइडिया लगेगा। आ, जी बिल्कुल। अब अगली सीट मान लीजिए प्रतापगढ़ की बात करते हैं। 39 नंबर कॉन्स्टिट्यूएंसी है प्रतापगढ़। प्रतापगढ़ की कॉन्स्टिट्यूएंसी आपके सामने आ रही है। अब सीट पर देख लें पहले एक नजर। कांग्रेस पार्टी, फिर अपना दल, अपना दल मतलब एनडीए, मतलब एनडीए के अपना दल को मिली हुई थी 2014 में, उन्होंने जीती। 2019 में सीट बीजेपी की हो गई थी, ये सीट फिर 2019 में बीजेपी ने जीती। मतलब दोनों ही कांग्रेस से छीनी हुई सीट और अगले दोनों इलेक्शन में ये एनडीए के पास चली गई थी। वोट शेयर पर हम चलते हैं जरा। वोट शेयर पर आप जब नजर डालेंगे तो आपको कहानी और अच्छे से पता चलेगी। ये देखिए, अपना दल जो है जिसने 2014 में सीट जीती, ये बयालीस बयालीस परसेंट वोट पर ये सीट उसने जीत ली थी। और विपक्ष उस वक्त दो, सभी लोग अलग अलग चूंकि चुनाव लड़ रहे थे, कांग्रेस, सपा, बसपा, वोट बिल्कुल बिखरा हुआ है। आपको यहां पर दिख रहा है कांग्रेस का 15.5, सपा का 13.4, बसपा को अच्छा वोट मिला था 23.2। कट टू 2019 गठबंधन बन जाता है सपा और बसपा का, और इस बार बीजेपी लड़ रही है ये सीट, तो ये जो एनडीए का जो वोट शेयर है बढ़ जाता है 42% से बढ़कर ये 47.7 हो जाता है। 5.7% वोट जो है वो बीजेपी जब ये सीट लड़ती है तो बढ़ जाता है। और आप गठबंधन की अगर बात करेंगे तो ये इन दोनों का 2014 का अगर आप वोट परसेंटेज जोड़ लेंगे तो ये लगभग बनेगा 36.6, और यहां पर जब एक्चुअल वोट पड़ा तो ये कंबाइंड वोट शेयर था 34.8, तो 47.7 जिस पर जीती भाजपा और मुकाबले में मिला गठबंधन को वोट 34.8। इससे एक और चीज पता चलती है, ये जो हम बहुत आ, सरल कैलकुलेशन कर लेते हैं ना कि अच्छा बसपा को इतना वोट पड़ता है, सपा को इतना वोट पड़ता है, जोड़ दो दोनों को।
हम्म, दोनों आ जाएंगे, बिल्कुल
अब आपने हमने दोनों जोड़ के दिखा दिया, वोट घट गया है।
बिल्कुल सर। और स्थानीय स्तर पर रिएक्शन तो होता ही है। प्रतापगढ़ वाली वो सीट है जो कि बीजेपी गठबंधन के हिसाब से बीजेपी ज़्यादा कंफर्टेबल जीतती है। जैसे बीजेपी को अगर अकेले लड़ना हो और अपना दल बीजेपी के साथ ना हो तो जिन सीटों पे परेशानी आएगी उनमें से प्रतापगढ़ प्रमुख है कि इस सीट पर उसे परेशानी आएगी। कुर्मी वोटर्स वहाँ पे बहुत ज़्यादा हैं, ब्राह्मण, ठाकुर
बट ये मेजर वोट किसका है? 14 और 19 दोनों की बात कर रहा हूं, मतलब ये मेजर वोट तो बीजेपी का ही है ना।
नहीं, अपना दल का भी वहाँ पे बड़ा शेयर इस लिहाज से सौरभ कि ये कुर्मी बहुत सीटों में से जहाँ पे कुर्मी बहुत महत्व रखते हैं उनमें से एक सीट है ये प्रतापगढ़।
अच्छा,
तो जब बीजेपी के वोट के साथ ये कुर्मी वोटर जुड़ जाता है तो प्रतापगढ़ की सीट बहुत मजबूत होती है। विधानसभा में बीजेपी का प्रदर्शन बहुत अच्छा नहीं रहता, लेकिन लोकसभा के लिहाज से वो बहुत बेहतर रहता है। 2024 में आप देखें तो वहाँ का एक बड़ा नाम जो कि राजा भैया सभी जानते हैं, राजा भैया के बारे में इस बार जैसे राजा भैया कहीं नहीं है सामने तो नहीं, बिल्कुल नहीं, लेकिन उनका प्रभाव बहुत रहता है।
हाँ, राजा भैया की सीट है, और राजा भैया कभी लोकसभा लड़े, लड़े भी नहीं मेरे ख्याल में।
कम से कम दो तीन विधानसभा तो ऐसी है जहाँ पर उनका बहुत ज़्यादा प्रभाव रहता है और उनका रुख मायने रखता है कि वो किधर दे रहे हैं अपना वेट।
हाँ हाँ, और इस चुनाव में किस ओर झुके हुए हैं वो?
आ, हमारे सोर्सेज हैं वो ये बताते हैं कि घोषित तौर पे वो किसी के साथ नहीं है, अघोषित तौर पे बीजेपी के साथ हैं।
अब तो उसका उसका भी असर पड़ रहा होगा। चलिए जरा उन्नाव की बात कर रहा हूं व्यूअर्स आपके सामने। अब सीट देख लीजिए पहले कैसे बदली। ये सीट भी कांग्रेस से छीनी हुई सीट है। कांग्रेस 2009 में जीती, 14 और 2019 में भारतीय जनता पार्टी ने इस सीट को निकाल लिया। वोट शेयर में कहानी आपको लगभग वैसी ही कहानी दिखाई देती रहेगी। मैं सीधे 2019 पर आ रहा हूं। देखिए, भारतीय जनता पार्टी ने शुरुआत 2009 में 5.7 से की थी, पांच दशमलव सात से छप्पन दशमलव नौ, यानी इक्यावन परसेंट का वोट जंप दस साल के अंदर इक्यावन परसेंट। बदला और कुछ नहीं है, केवल एक आदमी टॉप पर, नरेंद्र मोदी। आप वो और वो इक्यावन परसेंट वोट जो है कॉन्स्टिट्यूंसी में उनकी पार्टी का बढ़ जाता है। और अगर आप विपक्ष की ओर देखेंगे, मैं आप कांग्रेस की ओर एक नजर डालना चाहते हैं, ये देख लीजिए, कांग्रेस ने जब जीती थी तब भी उसने बावन दशमलव छह से जीती थी, पचास परसेंट ज्यादा वोट लिया था दो हज़ार नौ के अंदर, घट करके ये पंद्रह परसेंट पर आ जाती है। और सपा बसपा मिलकर के चुनाव लड़ते हैं, ये देखिएगा जो मैं कह रहा था कोई सिंपल अरिथमेटिक नहीं होता। चौदह में अलग अलग लड़े थे, वोट शेयर आप देख लीजिए कितना है इनका, लगभग आपको चौंतीस परसेंट वोट शेयर मिला दिखाई देगा कंबाइंड वोट शेयर सपा और बसपा का दो हज़ार चौदह के अंदर। दो हज़ार उन्नीस में आते हैं तो इनको वोट मिलता है चौबीस दशमलव चार, मतलब कोई ऐसा सिंपल अरिथमेटिक नहीं है, दस परसेंट वोट जो है गिर जाता है। आ, और यहां पर छप्पन दशमलव सत्तावन परसेंट वोट के साथ भारतीय जनता पार्टी ने सीट निकाल ली उन्नाव की। क्या इस बार भी ऐसे ही है, पचास परसेंट ज्यादा वाली सीट है?
ये बिल्कुल सौरभ, सेफ सीट इसको भी आप कह सकते हैं। और ये वो सीट है जो कि साक्षी महाराज पर बीजेपी 2014 से लगातार भरोसा कर रही है, चौदह उन्नीस दोनों में। और उसमें आप देखें तो ब्राह्मण, लोध और अन्य छोटी छोटी जो पिछड़ी जातियां हैं, ये कॉम्बिनेशन जब बनता है तो एक बड़ा बुके बन जाता है। उन्नाव वैसी सीट है जहां पर आप आसानी से जीत सकते हैं।
अयोध्या की सीट कांग्रेस पार्टी की सीट थी दो हज़ार नौ में, और उसके बाद दो हज़ार चौदह, दो हज़ार उन्नीस दोनों बार बीजेपी ने सीट निकाली। अब अयोध्या आप जब मानते हैं तो आपको लगता होगा, वैसे ही मतलब दिमाग में ख्याल आता होगा कि ये तो भाजपा ने जब जीती तो बहुत जबरदस्त मार्जिन के साथ जीती होगी, बहुत ज्यादा वोट मिला होगा। ये आपको वोट शेयर से पता चलेगा। ये देखिए आप, दो हज़ार नौ में बीजेपी को बीस दशमलव चार परसेंटेज वोट मिला था और जिसने जीता था चुनाव वो कांग्रेस पार्टी थी अट्ठाईस दशमलव दो, सिर्फ अट्ठाईस परसेंट पर कांग्रेस पार्टी ने सीट जीत ली थी। वोट कितना बटा हुआ था देखिए, बीजेपी बीस परसेंट, कांग्रेस पार्टी अट्ठाईस परसेंट, सपा को इक्कीस परसेंट, बसपा को अट्ठारह परसेंट। ऐसा लग रहा है जैसे अयोध्या फैसला ही नहीं कर पा रही थी कि इन चारों में से किसको देना है, सबको लगभग बराबर वोट दे दिया था और अट्ठाईस परसेंट वोट पर कांग्रेस पार्टी ने सीट निकाल ली। अब आ जाइए दो हज़ार उन्नीस में, बीजेपी लेती है अड़तालीस पॉइंट छह परसेंट वोट और सपा बसपा का संयुक्त उम्मीदवार समाजवादी पार्टी का कैंडिडेट वो बयालीस पॉइंट छह वोट लेती है, अड़तालीस पॉइंट छह परसेंट वोट बीजेपी लेती है। छह परसेंटेज पॉइंट से बीजेपी जो है ये चुनाव जीत लेती है। तो मार्जिन छह परसेंट का था अयोध्या में दो हज़ार उन्नीस में। कई लोगों को लगता होगा शायद ये और ज्यादा होना चाहिए था।
बिल्कुल सौरभ, सिंपल अर्थमेटिक के हिसाब से छियालीस सैंतालीस परसेंट वोट सपा बसपा के पास था। अगर कांग्रेस उसमें साथ जुड़ जाती है तो गठबंधन के तहत भले ही ना जुड़े, लेकिन इशारे के तौर पर जुड़ती है और वोटर्स के हिसाब से जुड़ती है। ये वो सीट है जहाँ पर विनय कटियार, निर्मल खत्री, अभी लल्लू सिंह, इन लोगों की सीट रही है। और आप देखें तो पहले सपा भी जीतते रही है, कांग्रेस पार्टी
सारे राम मंदिर आंदोलन से जुड़े हुए लोग
सारे नहीं, ये अपोजिशन में मित्रसेन यादव या निर्मल खत्री, ये सब तो लोग कांग्रेस पार्टी के। विनय कटियार राम मंदिर आंदोलन बीजेपी वाले। लेकिन राम मंदिर आंदोलन ने भले ही बाकी जगह पे बहुत ज़्यादा माहौल बनाया हो, वहाँ पे कास्ट ज़्यादा माहौल बनाता है अयोध्या में।
अयोध्या में।
और विनय कटियार इस लिहाज से जीतते थे क्योंकि पिछड़े वोटर्स में उन्होंने अपनी बहुत अच्छी पैठ बनाई।
विनय कटियार सिर्फ इस लिहाज से नहीं जीतते थे कि बीजेपी के फायर ब्रांड लीडर रहे, हिंदुत्व की बात करते थे। अयोध्या में कास्ट बहुत मायने रखता है और यही नतीजा है कि आप देखें कि पिछले चुनाव में भी बमुश्किल छः परसेंट का फर्क रहा है। सपा बसपा कांग्रेस अगर आ गए एक साथ, उनको अगर जोड़ दें, एक साथ वो थे नहीं, लेकिन अगर उनके वोटर्स को एक साथ जोड़ दें, क्योंकि ऑप्शन तो दो ही था वहाँ पे, या तो बीजेपी जाइए या इधर जाइए, तो उस कंडीशन में चार या पाँच परसेंट वोट ही उनका डिप हुआ है उस बुके का। बीजेपी के लिए कोई बहुत आसान सीट वो कभी नहीं रही है।
इस बार
इस बार इस लिहाज से आसान रहेगी और लल्लू सिंह बार बार जीत रहे हैं, पिछले दो बार से आप देख रहे हैं कि लल्लू सिंह की जो खासियत है कास्ट खासियत नहीं है। लल्लू सिंह की खासियत भले ही ठाकुर कम्युनिटी से हो, खासियत उनकी ये है कि वो किसी के लिए भी सुलभ रहते हैं।
अब मैं आपके सामने जो है बात करने जा रहा हूं ओवरऑल वोट शेयर की, ओवरऑल सीटों की हम लोग बात करने जा रहे हैं। तो उत्तर प्रदेश, जी ये देखिए उत्तर प्रदेश की सीटें आपके सामने। 2009 में बीजेपी के पास 10 सीट थी, कांग्रेस की 21 सीट थी। rahul gandhi का सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन है जो उनको 2009 में 21 सीटें जीत करके मिला था कांग्रेस पार्टी को। समाजवादी पार्टी 23 सीटें जीती थी और बसपा 20, मतलब सपा बसपा कांग्रेस तीनों जो है लगभग बराबरी पर थी, बीजेपी 10 पर थी। कट टू 2014, आप देखिए बड़ी स्क्रीन पर देखिए, बीजेपी आ गई सीधे छलांग लगाकर तिहत्तर पर। ये पूरी एनडीए का है, इसमें बीजेपी की अपनी इकहत्तर थी और दो अपना दल की थी जहां तक मुझे याद है। कांग्रेस पार्टी दो सीट अमेठी रायबरेली, क्योंकि अमेठी का चुनाव 2014 में वो जीत गए थे rahul gandhi. सपा को ये पांच सीटें मिली थी और इसमें ज्यादातर उनके यादव परिवार के ही लोग थे जो जीत करके आए थे। बसपा को एक भी सीट 2014 के इलेक्शन में नहीं मिली थी। अब 2019 आ गया, 2019 में गठबंधन हुआ सपा बसपा का, एक सीधा डेंट जो है वो टैली पर पड़ा बीजेपी की, जो तिहत्तर से घटकर 9 सीट डाउन चौसठ पर आ गई। इसमें तो कोई शक नहीं देवेंद्र की गठबंधन का असर था।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल सर, इसमें कोई दो राय नहीं कि वो गठबंधन के असर से ही वो वैसा नतीजा रहा है। उसकी वजह यह है कि कई सारी सीटें उत्तर प्रदेश में ऐसी हैं जहां पर आप मुस्लिम, यादव और दलित इन तीन को जोड़ दें, मतलब सपा का जो कोर वोटर है मुस्लिम और यादव, बसपा का जो कोर वोटर है दलित, इन तीनों को जोड़ दें तो आंकड़ा पहुंच जाता है पचपन परसेंट, छप्पन परसेंट। इस लिहाज से आप समझ सकते हैं कि जब इतना बड़ा बुके हो जहाँ पे छप्पन से साठ फीसदी तक एक तरफा वोट हो, तो फिर दूसरी पार्टी के लिए कितना मुश्किल।
कितना मुश्किल है दूसरे पार्टी के लिए। कांग्रेस पार्टी, अब rahul gandhi हार गए थे अमेठी, तो अब कांग्रेस के पास एक सीट बची थी रायबरेली की, सोनिया गांधी ने जो जीती थी। सपा को पांच सीट मिली थी, बहुत ये निराशाजनक प्रदर्शन था समाजवादी पार्टी के लिए। बसपा शून्य से पहुंच गई सीधे दस पर, दस सीटें बहुजन समाज पार्टी की आ गई। अब आप पूछ रहे होंगे कि 2024 में क्या होगा। अब 2024 में क्या होगा ये तो वैसे तय आप ही को करना है, लेकिन इस बार जो समीकरण है वो 2014 से बिल्कुल 19 से बदले हुए हैं। गठबंधन सपा और बसपा का है नहीं, हम सब जानते हैं कांग्रेस और सपा का गठबंधन हो भी जाए तो ये कोई बहुत बड़ा चैलेंज बीजेपी को नहीं देने जा रहा है। इस लिहाज से एक कॉमन सेंस की मैं बात कर रहा हूं और माहौल जो दिखाई दे रहा है अभी तक, बीजेपी का ग्राफ बढ़ना चाहिए, इसमें इसमें आपको ज्यादातर विश्लेषक जो है इसी राय पर कायम दिखेंगे। कितनी बढ़ेंगी की अलग बात है, लेकिन बीजेपी ग्रो करेगी सब ये मानते हैं।
हाँ लगभग या तो ऐसा ही आंकड़ा रहे या कुछ सीटों का इजाफा हो, ऐसा है। और ऐसा ही आंकड़ा के पीछे वजह सौरभ ये है कि 2019 में राष्ट्रवाद को लेके जो करंट था, 2024 में वो करंट नहीं है।
ये तो निगेटिव बात हो गई। प्लस पॉइंट क्या है कि अब आपके पास बड़ा लाभार्थी वर्ग तैयार है, तो जब राष्ट्रवाद का करंट होता है तो वो ज़्यादा वोकल होता है, तो आप अंदाज़ा आसानी के साथ लगा सकते हैं। लाभार्थियों का जो वर्ग है, क्योंकि वो सबसे समाज के दलित और वंचित लोग होते हैं, तो वो इस रूप में वोकल नहीं होते, लेकिन जब उनको वोट देना होता है तो उनको पता है कि, और ऐसे कई सारे आपको वोटर मिलेंगे कि जो इशारा करके बताएंगे कि मोदी को वोट देंगे।
कांग्रेस पार्टी की चुनौती यह है कि क्या ये एक भी बची रहेगी, क्या ये एक सीट जो है, ये रायबरेली की सीट आपको व्यूअर्स दिखाई दे रही है, क्या ये एक सीट भी बची रहेगी या ये रायबरेली जो है ये भी हाथ से जाएगी? ये सबसे बड़ा सवाल इस वक्त कांग्रेस पार्टी के लिए है, क्योंकि उनके सबसे बड़े नेता rahul gandhi अमेठी छोड़कर अब रायबरेली आ गए हैं। तो अब अमेठी दोबारा ला पाएंगे, जीत पाएंगे? और वहां से उनके पार्टी के जो वफादार हैं के एल शर्मा, वो चुनाव लड़ रहे हैं और, और रायबरेली से खुद rahul gandhi चुनाव लड़ रहे हैं। कांग्रेस के लिए जीरो होगा या कम से कम दो होगा?
और रायबरेली एक होगा, मुझे लगता है कि रायबरेली एक रहेगा।
एक ही रहेगा।
अमेठी में मुझे संभावना नज़र नहीं आ रही है सौरभ, क्योंकि अमेठी के लिहाज से अगर rahul gandhi जाते तो थोड़ा मुकाबला हो सकता था।
अब कोई मुकाबला नहीं।
अभी के एल शर्मा कुछ कर पाएंगे अभी तक तो ये बात नहीं समझ में आ रही है।
तो रायबरेली रिटेन कर सकती है कांग्रेस पार्टी, और बाकी किसी बाकी जो और सोलह सीटें हैं उसके पास
रायबरेली रिटेन कर सकती है कांग्रेस पार्टी। इसके अलावा कहीं उम्मीद नज़र नहीं आ रही है कांग्रेस पार्टी के लिहाज से, जहाँ पे वो बहुत मजबूती में।
कहीं नहीं उम्मीद है। सपा की बात कर लेते हैं, पांच सीटें आई 2019 के अंदर, इस बार पांच तो उनके परिवार के लोग ही लड़ रहे हैं, बदायूं से, कन्नौज से,
फिरोजाबाद, आजमगढ़, आज आजमगढ़,
फिरोजाबाद से, मैनपुरी से और आजमगढ़ से पांच लोग चुनाव लड़ रहे हैं। ये पांच भी निकाल लेंगे, मजबूत है।
ये बहुत मजबूत हैं। ये इन सारी सीटों को अगर आप देखें सौरभ तो वो सीटें बहुत मजबूत है, और बहुत मजबूती की एक बड़ी वजह ये हो रही है कि इस बार इलेक्शन बहुत हद तक कास्ट सेंट्रिक हो रहा है।
हम्म।
जो चीज़ समझ में आ रहा है उसमें ये आ रहा है कि कास्ट के आधार पर हो रहा है, और ये कास्ट एम वाई इक्वेशन जहाँ जहाँ जो बहुत मजबूत वाली सीटें हैं ये सब उस तरह की सेफ सीटों का चयन किया गया है। तो कन्नौज में भी सुब्रत पाठक के लिए इस बार ज़बरदस्त परेशानी का सामना करना पड़ेगा।
तो हम ऐसे समझ लेंगे, चलिए कम से कम मिनिमम फाइव या इसके आसपास से सपा शुरू करेगी और कहां तक जाएगी हमको देखना होगा।
हाँ हाँ हाँ
बसपा के बारे में बहुत सारे लोगों ने यह कहा कि बीएसपी इस बार जीतने के लिए लड़ी नहीं रही है, क्या यह बात सच है?
नहीं, बीएसपी की कोशिश ये तो ज़रूर उम्मीदवारों के हिसाब से आप देखें तो ऐसा नहीं लग रहा है कि किसी को फेवर या किसी का नुकसान करने के लिए वो लड़ रही है,
ये ये केवल ये केवल ये क्रॉस है, वोट काटने के लिए लड़ रही है,
ऐसा कैंडिडेट देखे ऐसा नहीं लग रहा है। और अगर वोट काटने के लिए लड़ रही है तो दोनों जगह ही, दोनों पक्ष में, उसमें आप ये नहीं कह सकते कि इंडिया अलायंस का ही वोट कट रहा है या बीजेपी का वोट कट रहा है। जैसे आजमगढ़ का उम्मीदवार की बात कर लें, घोसी के उम्मीदवार की बात कर लें, सब जगह वहाँ बीजेपी को नुकसान है बसपा के कैंडिडेट के चलते।
वाइप आउट भी हो सकती है बसपा, बहुत बड़ा खतरा है।
बसपा के लिए बहुत बड़ा खतरा है कि इसमें बहुत ही बड़ा खतरा।
तो ये आप देख रहे थे हमारा brand new show poll science. Poll science में मैं आप सबसे पहले शुक्रिया करना चाहूंगा हमारी इस मैजिक वॉल का, जिसकी मदद से मैं आपको सारे डेटा और सारे नंबर दिखा पाया इस बिग स्क्रीन के ऊपर, जहां हमारे पॉलिटिकल एडिटर देवेंद्र पराशर ने आ, बड़ी डिटेल में आपको एक एक सीट का जो है समीकरण बताया, ये भी बताया कि आ, इस बार क्या असेसमेंट है अलग अलग पार्टियों का और हकीकत में जमीन पर कैसी हवा बहती हुई दिखाई दे रही है। देवेंद्र, बहुत शुक्रिया आपका, फिर मुलाकात होगी आपसे poll science में एक नए हिस्से का साइंस लेकर, डेटा लेकर आपके सामने हम हाजिर होंगे और इसी तरीके से कोशिश करेंगे कि आपको बहुत सरल तरीके से लेकिन आंकड़ों के साथ ये चुनाव समझा पाएं। इसीलिए इस प्रोग्राम का नाम है poll science.